साप का नाम सुनते ही इंसान के मन में डर समा जाता है लोग सापों से दूर ही रहना प्रिफर करते हैं और भला करे भी क्यों ना अगर साप काट ले तो इसका अंजाम अच्छा तो नहीं ही होगा भले ही मौत ना हो लेकिन दर तो होगा ही वैसे आपको बता दे कि दुनिया में जितनी भी साप की प्रजातियां हैं उन में से अधिकांस जहरीली नहीं होती यानि अगर वो काट ले तो इनसान की मौत नहीं होगी लेकिन जो साप जहरीले होते हैं उनसे तो बचकर ही रहना चाहिए आज हम आपको दुनिया के सबसे जहरीले साप के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके जहर के एक बून से एक हजार लोगों की मौत हो सकती है पूरी दुनिया में सापों की करीब 2500 प्रजातियां मौजूद हैं कुछ खास इस्पीसिस खास इलाके में ही रहती है लेकिन इन में से हर प्रजाती जहरीली नहीं होती 2500 में से सिफ 500 प्रजातियां ही ऐसी है जो जहरीली है तो दोस्तों ये तो रही दुनिया में सापों की प्रजातियों की संख्या अब अगर बात करें भारत की तो यहां सापों की संख्या 550 प्रजातियां पाई जाती है जिन में से सिर्फ 10 प्रजाती ही जहरीली है तो ये बात तो साफ है कि भारत में मिलने वाले ज़्यादतर साप जहरीले नहीं होते ऐसे में अगर वो आपको काट ले तो आपकी मौत नहीं होगी अब बात करते हैं दुनिया के सबसे जहरीले साफ के बारे में एक ऐसा साफ जिसका एक मिलिंग्राम जहर से एक हजार लोगों की जा घा सकती है इसका नाम है ब्लेचर सी स्नेक यह समुधरी साफ है ब्लेचर स्नेक जादा तर पूर्वी एशिया और उत्तर आस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं इनका बसेरा समुद्र ही होता है ऐसे में जमीन पर ये इनसानों को नुकसान पहुचाएंगे इसकी काफी कम ही संभावना होती है ब्लेचर स्नेक इतने जहरीले हैं कि अगर ये काट ले तो आपकी मौत पक्की है इसके बाद आपको कोई नहीं बचा सकता इस साप के सिकार जादा तर मच्छवारे होते हैं मच्छी पकड़ने के दोरान ये जाल में फस जाते हैं और इनसानों पर अटैक कर देते हैं वहीं अगर जमीन पर रहने वाले सापों की बात करें तो सबसे जहरीले होते हैं इनलेट डाइपन इनके एक मिलीग्राम जहर से सौ लोगों को मौत की नीन सुलाया जा सकता है ये रैटल स्नेक से भी जादा जहरीले होते हैं इनलेट टाइपन कर जहर रैटल स्नेक से दस गुना और कोबरा से पचास गुना जादा जहरीला होता है वहीं दुनिया में कुछ ऐसे भी साप होते हैं जिसके काटने के मात्र दो मिनट में ही किसी की मौत हो सकती है तो दोस्तों ये थी सापों की कुछ जहरीली प्रजातियां जो इस दुनिया में पाई जाती है अगर आप लोगों को ये वीडियो इंफोमेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए और ऐसी ही और अमेजिंग और इंट्रस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए